Hey guys, welcome back to my YouTube channel. So guys, आज हम देखेंगे नीम के benefits. So let's get started. आज मैं आप लोग के लिए एक न्यू वीडियो लेकर आई हूँ जिसमें मैं आपको नीम के फ़ायदे बताऊंगी आपकी स्किन के लिए, आपके हेयर के लिए, जिससे आप अपने हेयर का भी ख्याल रख सकते हैं और अपने स्किन का भी ख्याल रख सकते हैं। नीम में इतने सारे फ़ायदे होते हैं कि वो हमारे अंदर जाकर हमारे अंदर की बैक्टीरिया को भी ख़त्म करता है और साथ में हमारी बॉडी को भी क्लीन करता है। उसकी हर एक निम्बोली से लेकर उसकी फ्लावर से उसकी छाल, हर एक चीज़ बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है हमारी स्किन के लिए, हमारे बॉडी के लिए, हमारे हेल्थ के लिए। गाइस, नीम में विटामिन सी पाया जाता है, कैल्शियम पाया जाता है, आयरन पाया जाता है, vitamin B six, B nine पाया जाता है, जो हमारे हेयर को घना बनाती है, स्ट्रॉन्ग बनाती है। इसमें एंटीसेप्टिक गुण भी पाए जाते हैं, जो कि हमारे जब हमारे फेस पे पिंपल हो जाता है तो उसे किल करने में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है नीम। गाइस, ये हमारे एक्ने को किल करती है, डार्क स्पॉट्स को रिमूव करती है और एक ये नेचुरल क्लींजर भी है। और साथ साथ में अगर हमारे बालों में डैंड्रफ हो गए हैं तो उस समस्या को भी ख़त्म कर देती है। और गाइस, अगर आपके फेस से बहुत ज़्यादा सीबम निकल रहा है, ऑयल निकल रहा है, तो उस एक्सेस ऑयल को भी कम करती है। गाइस, ये एक्ने प्रोन स्किन वालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि ये हमारे स्किन में अब्जॉर्ब होकर हमारे स्किन में जो बैक्टीरिया होगी, जो डर्ट होगी, उसे अच्छे से क्लीन कर देगी और जो भी पिंपल एक्ने होगा उसे भी किल कर देगी। गाइस, अगर आपके बालों में स्प्लिट एंड्स आ गई हैं, दो मुँहे बाल आपके हो गए हैं, तो ये नीम बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। इसका ऑयल आप अप्लाई कीजिए, उससे बहुत जल्दी छुटकारा मिलेगा। अगर आपके शॉर्ट हेयर हैं तो लॉन्ग हो जाएंगे, रूखे बाल हैं तो वो सॉफ्ट हो जाएंगे, शाइन हो जाएंगे। अगर आपके बाल झड़ रहे हैं तो उसकी भी प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। साथ साथ में आप इस नीम वाटर का इस्तेमाल कीजिए अपने बालों को वॉश करने के लिए और साथ में अपने फेस को वॉश करने में एज अ क्लींजर। गाइस, जब आप इस नीम वाटर से अपने बालों को वॉश करेंगे तो आपको अपने बालों में अलग सा ही शाइन दिखेगा, सिल्की आपके बाल हो जाएंगे, डैंड्रफ भी ख़त्म हो जाएंगे और कुछ ही हफ्तों में आप देखेंगे कि आपके जो स्प्लिट एंड्स थे वो भी ख़त्म होने स्टार्ट हो जाएंगे। गाइस, अगर आपको पिंपल हो गए हैं तो आप इस नीम पैक का इस्तेमाल कर सकते हैं। नीम की पत्तियों को सुखाकर उसका पाउडर बनाकर उसका पैक बनाकर आप अप्लाई कर सकते हैं। आपको बहुत जल्दी डिफरेंट दिखेगा, आपके पिंपल्स बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएंगे।
गाइस, अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप नीम पाउडर में दही ऐड कीजिए और इस फेस पैक को अप्लाई कर लीजिए। पंद्रह मिनट बाद अपने फेस को वॉश कर लीजिए और उसके बाद अपना कोई भी फेवरेट मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर लीजिए, लेकिन वो क्रीम बेस होना चाहिए। गाइस, नीम हमारे रिंकल्स को रिड्यूस करने में मदद करती है और गाइस स्किन को क्लियर करने के साथ साथ ये स्किन से जुड़ी प्रॉब्लम्स को भी ख़त्म करती है। फ्रेंड्स, नीम को आप डिफरेंट डिफरेंट तरीके से यूज़ कर सकते हो और अपने हेल्थ के साथ साथ अपने हेयर और अपने फेस का भी ध्यान रख सकते हैं। तो आप नीम का यूज़ करें और मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, बाय बाय।